प्रिये चात्रों नमस्कार अनलोक एश्टरी के नौमिक अक्षा के गनित में आपका स्वागत है आज हम लोग एक्सरसाइज 7.1 के प्रस्ण संख्या 5 से आगे के कोश्चन को सॉल्फ करेंगे अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को एक लाइक कर प्रस्ण संख्या 6 है आपका यॉकलिट के तीन अभिग्रियों को लिखें दोस्तों यॉकलिट के कुछ अभिग्रियों निमलिखित हैं जो नमबर एक हैं वे बस्तूएं जो एक ही बस्तू के बराबर हो एक दूसरे के बराबर होती है नमबर दो यदी बराबरों को बराबरों में जोरा जाए तो प्राप्त पूर्ण भी बराबर होते हैं नमबर तीन यदी बराबरों को बराबरों में से घटाया जाए तो प्राप्त सेस्फल भी बराबर होते हैं नमबर चार वे बस्तुएं जो परस्पर संपाती हो एक दूसरे के बराबर होती है नमबर पांच पुर्ण अपने भाग से बरा होता है नमबर छे एक ही बस्तुओं के दूगुने परस्पर बराबर होते हैं नमबर साथ एक ही बस्तूओं के आधे प्रस पर बराबर होते हैं दोस्तों इन साथ पॉइंट में से किसी भी तीन पॉइंट्स को आप यहां पे लिख सकते हैं तो हम लिख लेते हैं नमबर एक पूर्ण अपने भाग से बरा होता है पूर्ण अपने भाग से बरा होता है नमबर दो एक ही बस्तूओं के दुगूने प्रस पर बराबर होते हैं एक ही बस्तूओं के दुगूने प्रस पर बराबर होते हैं पॉर्ण टमबर तीन है आपका एक ही बस्तूओं के आधे प्रस पर बराबर होते हैं आधे प्रस पर बराबर होते हैं तो नेश्ट कोश्चन आपका है कोश्चन नबर सेवेन प्ले फ्रेयर के अभिधारना को लिखें यदि एक तल में एल और एम दो भी निरेखाएं हो तो निम्रिखित संभाव नाएं हो सकती है नमबर एक एल और एम में केवल एक बिंदू उभैनिष्ट है नमबर दो एल और एम में कोई भी बिंदू उभैनिष्ट नहीं है अर्थात एल और एम समानतर हैं दोस्तों एल और एम अगर कोई दोड़ेखा है तो या तो वह ऐसे हो सकती है यह माली जे एह हमने एल माल लिया और एह हमने माल लिया एम ठीक है तो इसका केवल एक बिंदू जो है वह भैनिष्ट हो सकता है जहां पर दोनों कट रहा है तो यह तो हो गया मेरा कंडिशन एक के लिए अब आए दूसरे कंडिशन में तो कह रहा है कि एल और एम में कोई भी बिंदू भैनिष्ट नहीं है अर्थात एल कोई समान समानतर रेखा हैं अब बढ़ते हैं नेक्स्ट कोश्चन में अब प्रस्ण संख्या आठ्ट है आपका निम्रीकित पदों में से प्रतेक की परिभाशा दें क्या इनके लिए कुछ ऐसे पद हैं जीने परिभासित करने क्या जैसे मान लिया जाए कि एक रेखा A हो गया और दूसरा रेखा A हो गया इसमें से इसको A L मान लेते हैं और इसको M मान लेते हैं और यहां पे हम यह देखते हैं कि दोनों में से कोई भी रेखा आपस में टच नहीं कर रहा है और सपर्स नहीं कर रहा है तो यहां कोई भी उभ कौन दोस्तों हम नियू न कॉन वैसे कुन को कहते हैं जिसका मान नवय से कम होता है और जिर लिपील से बरा होता है जैसे मान लिया जाए कि अगर कि कोई कौन है तो यह तो आप को पता है कि यह क्या बनेगा सु indifferent बनेगा क्योंकि इसका माप कितना है 90 डिग्री है ठीक है लेकिन अगर आपको नियून कुन बनाना है तो क्या करना पड़ेगा माली जे की जीरो इधर है और 90 यहां है तो अगर 90 डिग्री से अगर इस तरफ अगर चला आएगा तो 90 डिग्री से जादा हो जाएगा हमें क्या क दोस्तों चार भुजाओं से घीरे हुए ऐसे छित्र को हम आयत कहते हैं जिसके आमने सामने की भुजा बराबर होती है और प्रतेक कुन 90 डिग्री का होता है यहाँ एबी सी और डी एक आयत है नेक्स्ट है आपका समानतर चतर भुज दोस्तों समानतर चतर भुज के भी आमने सामने की भुजा बराबर होती है लेकिन इसका प्रतेक कुन 90 डिग्री का नहीं होता है एक परकार का चतर भुज है और इसके जो आपरिभासित पद हैं वह चतर भुज और रेखा हो जाएगा यहाँ A, B, C और D एक समानतर चतरभुज है कोश्चन नमर 9 है दिये गए चित्रों में यदि A, B, B, C, B, C, D तो सिध करे की A, B, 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 1, 3, A, D हल दिया है A, B, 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 C, B, C, D तो यहाँ A, D बराबर हो जाएगा आपका A, B, B, C, C, D तो A, D बराबर यहाँ A, B, PPLUS दोस्तों B, C जो है वो भी A, B के बराबर है तो हम B, C के जगह A, B, Lीक सकते हैं अबी Q, C, D भी A, B के बराबर हैं तो C, D, के जगह हम A, B, Lीक सकते हैं तो यहाँ A, D बराबर 1, 2, 3, A, B हो जाएगा क्या हो जाएगा 3 AB, तो इसका मतलब है कि 3 गुने AB, तब हम इसे करते हैं, AB बराबर एक बटा 3AD क्योंकि जब यहां हम 3-6-3 गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा 3AB तो क्या हो जाएगा 3AB हो जाएगा और AD एकम AD हो जाएगा यहीं हमें सिद्ध करना था Q10 है आपका दिये गए चीत्र में यदि PR बराबर QS तथा PQ बराबर QR तो सिद्ध करेंगी PQ बराबर 1.3 PS हल दिया है आपके पास PR बराबर QS दिया है PR बराबर क्या QS तो हमें सिद्ध क्या करना है PQ बराबर 1.3 PS सिद्ध करना है PQ बराबर 1.3 PS तो आपके पास दिया हुआ है PR बराबर QS दिया हुआ है चलिए इसको हम समिकरन नेक मान लेते हैं समिकरन एक में दोनों तरफ लिखेंगे समिकरन एक में दोनों पक्षों में QR घटाने पर तो क्या करना है PR है तो लिखेंगे PR और इस पक्ष में क्या है QS है हमें क्या करना है कि इस तरफ और इस तरफ दोनों तरफ में क्या करना है कि QR को घटा देना है तो QR घटा देते हैं इसमें से भी और QR घटा देते हैं इसमें से भी और अब आप यहां देख सकते हैं कि P से R की दूरी इतना है कितना है? यहां से यहां है अब इसमें से अगर हम Q से R की दूरी को घटा देते हैं तो क्या बच रहा है मेरे पास? P से Q की दूरी बच रहा है न? तो लिख देते हैं P Q और बराबर इसमें अब इधर आई ये क्यू से एस में तो क्यू से एस की दूरी में से अगर हम क्यू से आर की दूरी अगर यहां घटा देती हैं तो क्या बच रहा है आरेस बच रहा है तो लीख देते हैं क्या आर एस इसको हमाल लेते हैं समीकरण दो, अब यहाँ PQ बराबर RS हो गया यानि P से Q की दूरी जितना है उतना R से S की दूरी है तो QR भी बराबर हो जाएगा ठीक है, तब हमें क्या करना है लिखना है PQ बराबर QS बराबर RS बराबर है अब क्या करना है आपको इस सबको जोड़ देना है तो P से Q की दूरी को जोड़ देते है Q से R की दूरी को जोड़ देते है और Q से S की दूरी को जोड़ देते है जब तीनु दूरी को जोड़ देंगे इसको और इसको जब जोड़ देते हैं तो क्या आजाएगा पी से एस की दूरी आ जाएगा क्या जाएगा पी से एस की दूरी आ जाएगा अब यहाँ पी क्यूब क्या है पी क्यूब और क्यूब भी पी क्यूब के बराबर है तो यहां भी हम लिख सकते हैं पी क्यूब और QS भी PQ के बराबर है तो यहां भी हम लिख सकते हैं PQ बराबर में है PS अब देखे PQ, PQ और PQ जो तीनों को जोड़ेंगे तो यह आ जागा मेरा 3 PQ बराबर में PS जिस परकार से question number 9 में किये हैं PQ बराबर 1 बटा 3 PS लिख दीजे सिध हुआ दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद